Hello everyone, this is AJ here. आज हम स्टार्ट करने वाले हैं 11th स्टैंडर्ड की psychology. सिलेबस देख लेते हैं एक बार। इसमें टोटल 8 चैप्टर्स हैं और वन बाय वन हम ऑल चैप्टर्स हम लोग देखेंगे। तो फर्स्ट चैप्टर आपका है story of psychology. Story of psychology means कि हम लोग पढ़ेंगे psychology क्या होता है, ये क्या कब हिस्ट्री में आया, मीन्स इसकी हिस्ट्री क्या है, ये psychology मतलब क्या होता है, हम किसके बारे में पढ़ते हैं, उसके मीनिंग, उसकी डेफिनेशंस, ये सारी चीज़ें हम फर्स्ट चैप्टर में कवर अप करेंगे। ओके, लेट्स स्टार्ट. यहाँ पे आपको जस्ट स्टार्ट इंट्रो दिया है कि psychology क्या होता है, इसमें हम क्या पढ़ते हैं, एग्जाम्पल्स के थ्रू देखते हैं। चलिए देखिए, यहाँ पे स्टार्टिंग में आपको कुछ एग्जाम्पल्स दिए गए हैं ताकि आपको समझ में आए कि psychology क्या होता है, मीन्स बिहेवियर क्या होता है। इन-, यहाँ पे देखिए, जैसे एग्जाम्पल है कि स्टूडेंट्स, अ, ने सुसाइड अटेम्प्ट किया due to failure in the examination. और फोर्थ एग्जाम्पल है wife donates a kidney to her husband, यानी कि वाइफ की किडनी उसने डोनेट की, अ, अपने हस्बैंड को। और यहाँ पे थर्ड एग्जाम्पल में हम देख सकते हैं कि एक, अ, इन, एक मैन ने अपने ही ब्रदर को मार दिया, क्यों? प्रॉपर्टी डिस्प्यूट के लिए। सेकेंड है नेबर ने अपने, अ, मतलब पड़ोसी ने लाइफ सेव की दूसरे की, अ, जो कि आग लग गया था घर में और उसने उसको बचाया। तो इन सभी एग्जाम्पल्स में से मैंने पूरे एग्जाम्पल्स नहीं लिए हैं, ओके। और एक एट एग्जाम्पल दे लेते हैं क्योंकि इसमें क्या है ना, इंडिया ने मैच हार गई और इसीलिए जो व्यूअर था उसने अपनी टीवी ही गुस्से में फोड़ दिया। तो यहाँ पे इन सब एग्जाम्पल्स जो है उसमें हमने देखा कि एक इंसान, मतलब होते तो सब ह्यूमन बीइंग्स ही हैं, बट उनका सिचुएशन के अकॉर्डिंग कैसे बिहेवियर चेंज होता है, कैसे कोई बिहेवियर बहुत ही काइंडली बिहेव करता है, पोलाइटली, और कैसे कोई बहुत ही रूडली एंग्रीली बिहेव करता है। तो psychology मतलब ही होता है कि हम एक ह्यूमन के बिहेवियर के बारे में स्टडी कर सके साइंटिफिकली, उसको बोलते हैं psychology. चलिए अभी देखते हैं हिस्ट्री ऑफ psychology. Psychology कैसे हिस, अ, आया, ठीक है। The history of psychology. Psychology is a vast field studying behavioral aspects of mankind. This makes it difficult to define psychology precisely and concrete terms. Okay? तो psychology वास्ट यानी कि बहुत ही बड़ा एक फील्ड है स्टडी के लिए। किसके field? Behavioural aspects of mankind, यानी कि एक किसी भी इंसान के जो बिहेवियर हम पढ़ाई करते हैं उसके बारे में, ये उसके फील्ड में बहुत ही वास्ट फील्ड है psychology. और यही इसी को मुश्किल बनाता है कि हम लोग psychology का डेफिनेशन बहुत ही करेक्टली टर्म से हम लोग डिफाइन नहीं कर सकते, because human का जो बिहेवियर होता है वो हर एक सिचुएशन में चेंज होते रहता है। उसके माइंड सेट जैसे मूड चेंज होते हैं, तो उसी प्रकार ये बहुत ही डिफ़िकल्ट होता है कि हम उसका कोई करेक्ट डेफिनेशन दे सके। अभी हम ये हिस्ट्री देख रहे हैं, इसके बाद में हमको आगे दिखाई देगा कि कैसे उसका एक करेक्ट डेफिनेशन अब है। ठीक है, Psychology did not emerge directly as a science, it started as a branch of philosophy, it evolved as a separate branch later 19th century. Okay, देखिए psychology एक पहले कोई सब्जेक्ट नहीं था, डायरेक्टली ये सामने नहीं आया था एज अ साइंस। ठीक है, ये स्टा-, स्टार्ट हुआ था कैसे, एक फ़िलॉसफी जो सब्जेक्ट होता है फ़िलॉसफी, उसका एक ब्रांच था psychology पहले, उसके बाद नाइनटीन सेंचुरी के बाद ये एक सेपरेट ब्रांच मतलब एक सेपरेट सब्जेक्ट की तरह सामने आया। अभी यहाँ साइंटिस्ट है प्लेटो, जो बिलीव करते हैं कि जो नॉलेज है वो इन्नेट होता है। ओके, इन्नेट यानी हमारे अंदर ही सारी नॉलेज होती है। और वहीं पे जो, अ, दूसरे हैं John Locke, thought that each child is born as an empty slate and that knowledge is primarily acquired through learning and experience. और यहाँ पे जो ये है जॉन लॉक, ये क्या बोलते हैं कि जो चाइल्ड होता है वो बॉर्न यानी वो जन्म लेता है एक एम्प्टी स्लेट, यानी जो एक खाली स्लेट होता है उसकी तरह होता है, और जो नॉलेज उसको मिलती है वो कैसे मिलती है, वो उसके लर्निंग, पूरे लाइफ के लर्निंग और एक्सपीरियंस से उसको नॉलेज मिलती है। ठीक है, अभी देखते हैं आगे। Soul of mind, science of, science of soul. Okay, मतलब स्टार्टिंग में जब डेफिनेशंस इसके बनाने के लिए, अ, साइंटिस्ट बहुत ही ज़्यादा वर्क कर रहे थे, तो उन्होंने क्या देखा, फर्स्ट उन्होंने बताया कि ये साइंस ऑफ सोल है। सोल यानी आत्मा, किसी भी इंसान की जो आत्मा होती है या उसका जो मन या दिमाग आप बोल सकते हो, माइंड। देखिए सोल एंड माइंड, ठीक है, ये बताया गया। तो देखते हैं कौन किसने क्या बताया। The first attempt to define psychology was made on the basis of the terminology used in the word psychology was derived from the Greek word psyche and logos. Okay, तो फर्स्ट अटेम्प्ट जो psychology डिफाइन करने का था वो बेसिस पे था, टर्मिनोलॉजी पे बेस था। ठीक है, तो ये psychology वर्ड कहाँ से आया है, ग्रीक वर्ड से आया है, साइको, साइक प्लस लोगोस, मतलब psychology को हम लोगों ने दो पार्ट, दो पार्ट में डिवाइड कर दिया। इसमें साइक मीन्स होता है सोल और mind and logos means science और साइंस और ब्रांच, यानी कि सोल एंड माइंड का जो साइंस होता है वो हमको उसको बोलते हैं psychology. Okay, the psychology was mean to be the science और branch of knowledge that deals with mind और सोल। इस तो हम कह सकते हैं कि psychology क्या होता है, जिसमें हम लोग जिस हम लोग माइंड और सोल का साइंस पढ़ते हैं या उसके बारे में नॉलेज जो पढ़ाई करते हैं उसको बोलते हैं psychology. ये है psychology का sign. Okay, symbol of psychology. The symbol of psychology is the twenty third Greek alphabet P C P S I means soul और माइंड। बट देखिए, but later psychologist were not satisfied with this definition. To them, soul was difficult to study as it could either be visualized or nor could be described in concrete term. देखिए, उसके बाद क्या हुआ कि सोशोलॉजिस्ट जो थे वो सेटिस्फाइड नहीं हुए। ये जो डेफिनेशन उनको मिला था कि जो psychology है वो स्टडी है माइंड और सोल का, ये डेफिनेशन है वो सेटिस्फाइड नहीं हुए, क्योंकि ना ही हम आ, सोल सोल यानी आत्मा, ना ही हम आत्मा को छू सकते हैं ना उसको देख सकते हैं, तो इसकी वजह से हम उसको एकदम अच्छे से कॉन्क्रीट टर्म्स में डिस्क्राइब भी नहीं कर सकते हैं। तो इसीलिए both psycho, uh, soul and mind are abstract concept. Rational science, sciences establish that their fact from observation and experimentation. If psychology is a science, it must be based on some sort of observation and experiments. However, either soul or mind can be observed. We cannot see or touch them. We cannot describe its nature, nor can we say where it is. Therefore, the definition of psychology was modified. Okay? देखिए यहाँ पे क्या बोला है, ये दोनों जो कॉन्सेप्ट है, मीन्स जो psychology है वो आत्मा, सोल यानी आत्मा और माइंड यानी दिमाग जो हमारा होता है उसकी स्टडी होती है। ये एब्स्ट्रैक्ट कॉन्सेप्ट है जिसको ना तो जो रैशनल साइंटिस्ट थे वो उन लोगों ने क्या एक फैक्ट बताया कि साइंस कब बोलते हैं, जब हम किसी चीज़ को ऑब्जर्वेशन से कोई एनालिसिस ऑब्जर्वेशन करके जो रिज़ल्ट आता है या एक्सपेरिमेंट करके रिज़ल्ट निकालते हैं उसको बोलते हैं psychology मतलब साइंस। ओके, और अगर अगर psychology एक साइंस है तो उसमें भी कोई ना आ, ये ऑब्जर्वेशन और एक्सपेरिमेंट्स होने चाहिए, लेकिन यहाँ पे हम माइंड और सोल दोनों को ना ही ऑब्जर्व कर सकते हैं, ना ही उसको देख सकते हैं और ना टच करता है सकते हैं। इसीलिए ये एक आ, और हम ये भी नहीं बता सकते कि ये कहाँ पे रहते हैं। जैसे कि हर एक इंसान, मतलब टीचर कहाँ मिलेंगे आपको, टीचर्स स्कूल में मिलेंगे, प्रोफेसर्स कॉलेज में मिलेंगे। उसी तरह हम नहीं बता सकते ना कि वो कहाँ पे, जो माइंड और सोल है वो कहाँ पे है। इसीलिए ये डेफिनेशंस को बाद में मॉडिफाइड कर दिया गया, मॉडिफाइड यानी चेंज कर दिया गया। अभी हम देखते हैं स्टडी ऑफ कॉन्शियस।